तो इस समय मई की तीन तारीख है और हर जगह गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं। तो जहाँ मेरे सारे पेड़ इस समय काफ़ी डल लग रहे हैं और मुरझाए मुरझाए दिख रहे हैं, वहीं पे मेरे पास कुछ ऐसे पेड़ हैं जो एकदम लस ग्रीन हैं और ये जितनी ज़्यादा धूप पाते हैं उतनी ही ज़्यादा ये ग्रीन हो जाते हैं। तो ये है मेरे पास कोचिया का प्लांट। ये तीन अलग अलग प्लांट हैं, तो ये इनकी अलग अलग इस समय एज है। तो इस प्लांट को लगाए लगभग 20 दिन, ये एक महीना और ये लगभग दो महीने होने वाले हैं। और ये प्लांट लगभग डेढ़ फीट का हो गया है। वैसे इसकी हाइट मैक्सिमम तीन से चार फीट तक जाती है और ये काफ़ी ऐसे दो फीट में ये काफ़ी घना हो जाता है। तो ये जो इसका गोल शेप है, ये इसका नेचुरल शेप है, इसे आ, कुछ कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है और ये ऑटोमेटिक ये इस तरीके से गोल में हो जाता है और ये देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो ये दोनों प्लांट मेरे फुल धूप में हैं, मतलब कि ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे ये कम से कम 12 घंटे की धूप, मतलब सुबह से लेकर के शाम तक ये पा रहे हैं। वहीं ये प्लांट ऐसी जगह पे है जहाँ पे इसको पाँच से छः घंटे की धूप मिलती है, यानी कि 12-1 बजे से इसको धूप मिलती है और शाम के पाँच बजे तक। तो इसका कलर और इसके कलर में आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। तो ये फुल धूप में होने की वजह से एकदम लस ग्रीन है और ये थोड़ा सा हल्का ग्रीन है। वैसे मैं पिछले साल भी कई ढेर सारे कोचिया का प्लांट्स लगाया हुआ था और उनकी हाइट लगभग ढाई फीट तक चली गई थी गमलों में ही, और उनकी विड्थ भी दो फीट थी, काफ़ी अच्छे लग रहे थे। वैसे कोचिया प्लांट के बहुत सारे नाम हैं, जैसे कि बर्निंग बुश, क्योंकि आ, कई सारे रीजन में ये रेड कलर के भी आते हैं तो इसलिए बर्निंग बुश नाम पड़ा। समर साइप्रस और मैक्सिकन फायर वीड। साइप्रस इसलिए क्योंकि इसका जो शेप है वो साइप्रस प्लांट से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है। मेरे पास बाहर साइप्रस प्लांट लगा हुआ है ग्रीन कलर का और उसके साथ थूजा भी, तो वो भी देखने में उसका भी शेप कुछ इस तरीके से है। और ये पास में ये मेरे पास ये गोल्डन साइप्रस है, तो ये भी तिकोने शेप में होता है और जहाँ जहाँ धूप पड़ती है ये वहाँ वहाँ पे ये गोल्डन हो जाता है। तो ये साइप्रस फैमिली से तो बिलोंग बिल्कुल नहीं करता, लेकिन हाँ शेप के मामले में ये उसी के तरीके से लगता है। तो जहाँ पे जो नॉर्मल साइप्रस है और ये दोनों ये बारह महीने चलते हैं प्लांट और ये पेरिनियल हैं, वहीं पे ये जो कोचिया का प्लांट है ये एनुअल प्लांट है। एनुअल का मतलब कि ये फरवरी मार्च से स्टार्ट होता है और ये जब तक गर्मियाँ पड़ती हैं, जैसे कि सितंबर अक्टूबर तक ये चलेगा, और उसके बाद जैसे ही ठंडी चालू हो जाएंगी, जहाँ पर रात में ठंडी पड़ना चालू हो जाती है तो नवंबर के महीने में तो ये मर जाता है। तो अभी तो ये खूब बुशी होगा और ये लगभग इतना बड़ा हो जाएगा और ये इतने बड़ा, क्योंकि ये अभी छोटा प्लांट है, लेकिन जैसे जैसे ये लगभग 80-90 दिन हो जाते हैं, ये प्लांट अपनी फुल मैच्योरिटी में आ जाता है। वहीं पॉट की बात करें तो वैसे ये तीनों के तीनों मेरे अभी 10 इंच के प्लॉट पॉट में लगे हुए हैं, लेकिन आप इन्हें 12 इंच के पॉट में लगाएँ, क्योंकि 12 इंच में ये अपने फुल ग्रोथ में आ, आ जाएंगे और ये काफ़ी अच्छे लगेंगे। हाँ, नहीं अवेलेबल है तो आप आठ इंच दस इंच कितने भी लगा सकते हैं, लेकिन जितना बड़ा पॉट साइज़ होगा इस प्लांट की भी साइज़ उतनी ही बड़ी होगी। जैसे कि अगर आप आठ इंच में लगाते हैं तो ये इससे बड़ा प्लांट नहीं होगा, और दस इंच में ये लगभग इतना जाएगा, और बारह इंच में ये अपने लगभग तीन फीट तक पहुंच जाएगा और ये काफ़ी बुशी हो जाता है। वहीं मिट्टी की बात करें तो इसे वेल ड्रेन सॉइल चाहिए, यानी कि ऐसी मिट्टी जिसमें पानी खड़ा ना हो, नमी रहे लेकिन वो पानी खड़ा ना हो। तो इसके लिए आप एक हिस्सा सैंड, एक हिस्सा काउ डंग कंपोस्ट और एक हिस्सा मिट्टी लें, मतलब वन थर्ड इसमें सैंड ज़रूर मिलाएं, ताकि क्या रहे कि पानी इसमें ठहरे नहीं। और सैंड मिलाने का एक और फ़ायदा है कि जब बरसात होता है तो इसके अंदर पानी रुकेगा नहीं और जल्दी से निकल जाएगा। हाँ, ड्रेनेज होल अगर आप प्लास्टिक के गमले में लगा रहे हैं तो कम से कम चार पाँच नीचे होल ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर पानी खड़ा होगा तो ये मर जाता है। तो इस प्लांट के मरने का नंबर वन रीज़न यही है क्योंकि ये रूट रॉट बहुत जल्दी हो जाता है। तो इसीलिए पानी इसमें तभी दें जब इसकी मिट्टी सूख जाए। तो ये देख रहे हैं ये मिट्टी सूख गई तो आप ये पानी दे सकते हैं। तो मॉर्निंग में पानी देने के लिए बेस्ट टाइम होता है, नहीं तो आप इवनिंग में भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से अगर मिट्टी सूख जाए तभी डालें। अगर ये मिट्टी गीली रहे काफ़ी ज़्यादा तब तो इसमें बिल्कुल पानी ना डालें, वरना ये प्लांट बहुत जल्दी रूट रॉट हो जाएगा। हाँ, एकदम ड्रॉप भी नहीं रखना है, लेकिन जैसे कि अगर आज ये थोड़ी गीली लग रही है तो आज अवॉइड कर दीजिए, अगले दिन पानी ज़रूर डालिए इसमें। वैसे ये एक तरीके से वीड्स ही होते हैं कुछ जगहों पे, और ये हर तरीके के सॉइल में लग जाते हैं। हाँ, ये देखने में तो बहुत ब्यूटीफुल हैं और ये थोड़े ड्राफ्ट टॉलरेंट भी होते हैं, लेकिन अगर इन्हें पानी बिल्कुल ना मिले तो ये कुछ इस तरीके से मुरझा जाते हैं। जैसे कि दोपहर में गमले का पानी सूख गया तो ये काफ़ी ज़्यादा इनकी पत्तियाँ इस तरीके से मुरझाए मुरझाए लगेंगी। लेकिन ये प्लेन जो प्लांट है ये मरा नहीं रहता। आप इसमें जैसे ही पानी देंगे ये दोबारा से ऐसे खड़ा हो जाएगा और एकदम लस ग्रीन हो जाएगा। और इस तरीके से बहुत सारे पेड़ करते हैं। दोपहर के टाइम वो अपने आप को बचाने के लिए जब पानी की कमी रहती है तो अपनी पत्तियों को झुका लेते हैं। जैसे कि मैरीगोल्ड के प्लांट होते हैं और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं, तो ये भी बिल्कुल उन्हीं की तरह काम करता है और ये हर तरीके के सॉइल में लग जाता है। लेकिन हाँ, अगर आप इसमें नाइट्रोजन रिच शुरू में ही खाद मिलाए रहेंगे तो ये काफ़ी अच्छा चलेगा।
वहीं आप इन्हें फुल धूप में रखें, इससे कोई दिक्कत नहीं इन प्लांट को। वैसे जैसे ये हमें देखने में इतने अच्छे लग रहे हैं, वैसे ही गाय, भैंस, बकरियों को भी ये देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। और अगर आप इन्हें इन्हें बाहर लगाया है तो हो सकता है वो इन्हें खा जाएं, लेकिन इनके अंदर nitrate, oxalate, sulphates, saponins, alkaloids, बाकी केमिकल मिलते हैं। और अगर कोई भी जानवर इन्हें बहुत ज़्यादा मात्रा में कंज्यूम कर लेता है तो उनके लीवर और किडनी फेल होने का चांस रहता है। तो ये जानवरों के लिए हल्का सा टॉक्सिक प्लांट है। वैसे इस प्लांट को थोड़ा एल्कलाइन सॉइल पसंद होती है, तो आप चाहें तो आप पानी में हल्का सा चूना मिला करके भी इसमें डाल सकते हैं, तो इससे इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। और जितने भी ये ग्रीनरी वाले प्लांट होते हैं, हरे रंग की पत्ती वाले फॉइलेज वाले, उन्हें नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र बहुत अच्छा लगता है। तो आप इसमें एनपीके का ऊपर से छिड़काव कर सकते हैं, या फिर नाइट्रोजन रिच जितने भी फर्टिलाइज़र हैं आप उनको इसमें डाल सकते हैं। वैसे मेरे सजेशन से तो आप जब भी इसका पॉटिंग मिक्स तैयार कर रहे हैं तो उसमें वन थर्ड आप गाय की गोबर की खाद डाल ही रहे हैं, तो वो इनकी ग्रोथ के लिए सफिशियंट है और ये अपने मैक्सिमम मैच्योरिटी में पहुंच ही जाएगा। तो एक बार आप इसके पॉटिंग मिक्स में डाल दीजिए, मैंने तो इसके बाद दोबारा इसमें कभी खाद नहीं डालता। और वैसे भी ये एनुअल प्लांट है, सात आठ महीने ये चलते हैं, यानी कि फरवरियों से फरवरी के लास्ट से लेकर के ये सितंबर तक। हाँ, बारिश के समय ये बारिश जो है ये पूरी अच्छी तरीके से ये झेल लेते हैं, उससे प्रॉब्लम नहीं होती, बस इसमें पानी खड़ा ना रहे। और अगर आप देखते हैं कि पानी ज़्यादा देर तक इसमें खड़ा है तो आप इसकी होल को प्रॉपर चेक कर लें और इसमें आप फंगिसाइड डाल दें, तो जिससे क्या होगा कि इसमें फंगस ना लगे रूट में, क्योंकि इसकी जो रूट होती हैं बहुत पतली पतली होती हैं, स्वेलो होती हैं। वैसे ये प्लांट बहुत हार्डी है, लेकिन इसका जो रूट है वो बहुत पतला पतला होता है, तो क्या होता है कि वो बहुत जल्दी सड़ भी जाता है। तो बारिश से इसको दिक्कत नहीं है। मेरे तो पिछले साल ये जो गमले थे जो मैं कोचिया लगाया था वो पूरी बारिश चले और उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, वो पानी में ही पूरी तरीके से भीगते थे। वैसे ये प्लांट बहुत अच्छा लगता है, आप इसे हमेशा दो या चार छः जोड़े में ख़रीदें, बहुत सस्ता प्लांट है। मुझे तो ये प्लांट पाँच पाँच रुपए के मिले, तो आपके एरिया में पाँच से दस रुपये यही वेरी करता है ये। और अगर आप इतना बड़ा प्लांट लेंगे तो हो सकता है कोई तीस रुपये दे दे, लेकिन कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये महीने भर में ही इतने बड़े हो जाते हैं। तो आप छोटे प्लांट ही खरीदिए, छोटे छोटे पन्नियों में आते हैं ग्रो बैग में, पाँच रुपये दस रुपये, इससे ज़्यादा इसका रेट नहीं है। और अगर आप कोई बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगाना है तो आप इसके बीज परचेस कर सकते हैं, बीस तीस रुपये का आएगा और उससे आपको कम से कम हज़ारों प्लांट आप उससे चाहें तो बना सकते हैं। तो ये प्लांट बहुत अच्छा लगता है। मैंने इसे अक्सर गवर्नमेंट ऑफिस, दफ्तर के बाहर और बंगलों में लोगों को लगाते हुए देखा है, क्योंकि होता यह है कि लोग ठंडियों में बहुत सारे फ्लावर के प्लांट लगाते हैं और वो फरवरी मार्च में फ्लावर के प्लांट मर जाते हैं। तो अब ऐसा तो है नहीं कि आप इसमें कोई परमानेंट प्लांट लगा देंगे तो फिर अगले साल फिर आपको फ्लावर के प्लांट के लिए नए गमले खरीदना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप फ्लावरिंग जब ठंडियों के फ्लावर के प्लांट का ख़त्म हो जाए तो आप इन प्लांट को लगा दें और ये जब तक गर्मी रहेगी तब तक चलेंगे, मतलब कि सितंबर अक्टूबर तक। और उसके बाद फिर जब ठंडी फ्लावर का टाइम आएगा तो आप इन प्लांट्स को निकाल कर उन्हें लगा देंगे। तो इस तरीके से गमले भी हमेशा आपके यूटिलाइज रहेंगे। वैसे ये प्लांट बहुत अच्छा है और ग्रीनरी के लिए तो खासकर जब आपके सारे प्लांट जो है गर्मियों में मुरझाए रहेंगे तो इनको देख करके आंखों को बड़ी ठंडक मिलती है। तो कोचिया के रिलेटेड ये वीडियो बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं नए प्लांट्स की वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए बाय बाय।